वेल हिंदुस्तान में ज्यादा तर जो पेशेंट या मरीज हैं वो पेट से परिशाद आते हैं उनको कफजियत या ब्लोटिंग खटे डिकार आना ये परिशानिया उनको पराबर बनी रहती हैं और इसके लिए जिम्यदार उनकी खाने बेरी की जो आते होती होती हैं वो ज्यादा तर ये फास फूड इस्तमाल करते हैं या ऐसे भोजन लेते हैं जिसमें फाइबर्स कम होते हैं या ज़्यादा आईली या डी-फ्राई जो खाने होते उनको भी लेते हैं जिसके उनका पेट जो एकसर गरबर आता है और इसी वज़ाए से फिर और भी उनको परशानी, chronic constipation भी से लोग परशान आते हैं तो ऐसी हालत में मरीज्यों को खान पान पर ध्यान देना चाहिए और भोजन में salads, fruits इस सब चीज़े ज़्यादा होनी चाहिए बस बजाए इसके एक तालिप होनी चीज़े और बागी चीज़े जो डॉक्टर उसको बताया, उसको खाला का। चाहिए